हेलो बच्चों, आपका अपने Tutor Talk चैनल में स्वागत है। आज की वीडियो में हम Class 11 Physics का टॉपिक कर रहे हैं, Shearing strain क्या होता है। Shearing strain क्या होता है? जैसे बच्चों मान लीजिए एक बॉक्स है, अगर यहाँ पर उसे एक साइड पर फोर्स लगाई जाए अपर पॉइंट पर, तो ये हल्का सा ऐसे बेंड हो जाएगा। कहने का मतलब फोर्स लगाने से इसकी शेप में तो चेंज आएगा। पहले ये ब्लैक कलर का डायग्राम देखें तो जब उस पर फोर्स लगाई तो ये इस तरह से जो रेड लाइन से शो किया गया कुछ इस तरह से इस तरफ बेंड हो गया अपर पार्ट से। लोअर पार्ट इसका फिक्स है, अपर पार्ट इसका राइट डायरेक्शन में बेंड हो गया। तो इसकी शेप में तो चेंज आया है लेकिन साइज़ में चेंज नहीं आया। तो Shearing strain की डिफाइन है the ratio of change in deformation to its original length perpendicular to the axis. कहने का मतलब जैसे लेटरल डिस्प्लेसमेंट हुआ है ऊपर से जितना एच एच डैश ये डिस्प्लेसमेंट हुआ है, और जो डिस्टेंस फिक्स्ड पॉइंट से है, जैसे ये वाला डिस्टेंस जो परपेंडिकुलर है ए एच, ठीक है, यानी कि H H dash upon A H, lateral displacement जो इस तरह से हुआ और डिस्टेंस फ्रॉम फिक्स पॉइंट जो ए एच है, तो इसको हम एच एच डैश अपॉन यानी कि ये वाला डिस्टेंस जो थीटा के सामने वाला है और ये जो परपेंडिकुलर साइड है ए एच, कुछ इस तरह से भी लिख सकते हैं। और बच्चों इसे टैन थीटा से भी लिखा जा सकता है। अब समझते हैं टैन थीटा से कैसे लिखा जा सकता है। अगर इतने पार्ट्स को मैं ड्रा कर लूँ तो यहाँ पर डायग्राम हमने अलग से ड्रॉ कर लिया, कितने पार्ट का, ये ए एच और एच डैश, ठीक है, ए एच और एच डैश का डायग्राम, और ये थीटा एंगल है, कितने एंगल से ये बेंड हुआ है। और आपको पता होगा थीटा के सामने वाली साइड कौन सी होती है, परपेंडिकुलर, और जो थीटा के बिल्कुल साथ वाली होती है वो बेस। तो टैन थीटा का फार्मूला क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ठीक है, थीटा के सामने वाली परपेंडिकुलर यानी कि एच एच डैश और बेस मीन ए एच, ठीक है, तो इसका भी फॉर्मूला सेम बना है। और इसे थीटा इक्वल टू करके भी लिख सकते हैं। थीटा जो एंगल का फार्मूला क्या होता है, आर्क अपॉन रेडियस। अगर ये एक तरह से ये एंगल ऐसे बेंड हो रहा है, घूम रहा है, तो इसके थीटा के सामने वाला क्या होगा, आर्क, यानी कि एच एच डैश और ये इसका ए एच क्या है, इसका रेडियस। तो इसे कुछ इस तरह से भी हम लिख सकते हैं। तो ये था टॉपिक बच्चों Shearing strain के ऊपर। Thanks for watching.